Everyone, good morning and welcome back to my new vlog. तो दिन है बुधवार का, सुबह का वक्त है और यहाँ पर जल्दी से लग चुकी हूँ हस्बैंड के लिए नाश्ता बनाने की तैयारी में। तो हुआ ये था कि मंगलवार के दिन हस्बैंड जो है ऑफिस से आते हुए और गोभी और मटर साथ में गाजर लेकर आए थे। तो अभी आजकल की जो गोभियाँ आती है ना वो बड़ी अच्छी आती है, एकदम साफ़ जो फूल होते हैं वो होते हैं। तो रात को हस्बैंड ने ही आलू मटर की सब्ज़ी बना दी थी, आलू मटर और गोभी के मिक्स करके, और एक गोभी बची हुई थी तो वो मुझे यूज़ करनी थी। तो सोचा चलो आज जो है गोभी के पराठे बना देती हूँ, क्योंकि जो सब्ज़ी उन्होंने रात को बनाई थी ना, तो उन्होंने रात को बोला कि मैं कल टिफ़िन में भी जो है ना यही सब्ज़ी ले जाऊँगा, क्योंकि जब वो खुद से कोई चीज़ बनाते हैं ना तो भाई उन्हें तीन क्या चार टाइम भी खाने को दे दो तो बड़े खुशी से खाते हैं। किस किस के हस्बैंड ऐसा करते हैं बताना ज़रूर। मेरे हस्बैंड तो भाई ऐसा ही करते हैं, अपने हाथ की चीज़ बनाए हुए बड़ी शौक़ से खाते हैं। तो अब क्योंकि उनके टिफ़िन के लिए तो इंतज़ाम था, तो मैंने सोचा चलिए यहाँ पर पराठे बनाएंगे। तो घी जो है ना मैंने मेल्ट होने के लिए निकाल के कटोरी में और तवे के ऊपर रख दिया है। जब तक घी जो है मेल्ट हो रहा है तब तक ये जो बर्तन है मैं इनको इनकी जगह पे लगा लूँगी और ये जो बास्केट है ना यहाँ से हटा लूँगी। अच्छा, ये बास्केट जब तक यहाँ पर रहती है ना मुझे किचन बड़ा भरा हुआ सा लगता है, और जब भी कभी काम करती हूँ ना मैं तो कोशिश करती हूँ कि ये बास्केट यहाँ से हटा दूँ ताकि ना मुझे किचन में स्पेस मिले। हालांकि उस साइड का मुझे कुछ काम होता नहीं है, लेकिन फिर भी वही है ना, किचन में स्पेस देखने की आदत है, तो इस वजह से इसको तो मैं हटा ही देती हूँ। तो रात के बर्तन थे ये, वैसे भी सूख चुके थे, तो देखिए यहाँ पर मैंने इनको अरेंज कर दिया है। वो जो टॉवल है उसको मैंने बाहर जो है वो सुखा दिया है। हल्का सा इधर मैं वाइपर भी लगा देती हूँ, अगर थोड़ा बहुत गीला होता है तो वो सूख जाता है। गोभी में मैंने नमक मिला के रख दिया था, उसके बाद अच्छे से निचोड़ के और ये जो हरा वाला नमक है वही मैं इसमें ऐड करूँगी। और थोड़ी सी गोभी ना मैं इस टाइम पे अलग से निकाल दूँगी, क्योंकि अगर बच्चे बोलेंगे गोभी के पराठे खाने के लिए तो फिर उस गोभी के पराठे मैं बना दूँगी। और अभी जो बाकी की गोभी है उसमें मैं हरी मिर्च काटूंगी, क्योंकि हस्बैंड को थोड़ा सा स्पाइसी पराठे जो है ना वो अच्छे लगते हैं। तो हरा नमक है, इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ मैं शेयर कर चुकी हूँ। और एक कमेंट आया था कि जब हम इस हरे नमक में हरी मिर्ची का यूज़ करेंगे तो क्या नमक ख़राब नहीं होगा? तो फ़िलहाल तो सर्दियाँ हैं, देखो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और गर्मियों में अगर थोड़ा सा आपको लगता है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। वैसे जिस चीज़ में नमक डल जाता है ना वो चीज़ें ख़राब होती नहीं है। तो अगर आप हरी मिर्ची ऐड करें तो नमक की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, तो नमक बहुत अच्छे से बनता है। अब यहाँ पर ना टिफ़िन के लिए पहले मैं रोटियाँ बनाऊँगी और पराठे जो है मैं उसके बाद बनाना शुरू करूँगी, क्योंकि टिफ़िन में ये जो है पराठे नहीं ले जाते हैं। और एक तरफ जो सब्ज़ी रात को बनाई हुई थी वो भी जो है मैंने गरम कर दी है। और सर्दियों में ना ऐसा चल जाता है कि चलो नाइट की सब्ज़ी भी आप जो है टिफ़िन में ले जा सकते हो, क्योंकि ऐसे स्मेल वगैरह का कोई डर रहता नहीं है। लेकिन हाँ, गर्मियों में तो आपको पता है कि ऐसा नहीं कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर जो है ना मैंने उनके टिफ़िन के हिसाब से जितनी भी रोटी उन्हें ले जानी है वो बना दी है। और ये जो गोभी थी ना, मैंने इसको बहुत अच्छे से कपड़े से निचोड़ा था। तो अब जैसे मूली और गोभी होती है ना, मैं उनको कपड़ों से निचोड़ती हूँ। तो मैंने देखा है कि कपड़े से निचोड़ने से फ़ायदा होता है, एक तो बहुत अच्छे से जो है इससे पानी निकल जाता है और दूसरी बात जो पराठे होते हैं ना वो बहुत अच्छे बनते हैं, मतलब फटते नहीं हैं बिल्कुल भी कहीं से भी। तो आप देखना बिल्कुल भी नहीं फटा था पराठा, बहुत अच्छा पराठा बना था। तो ये एक सही तरीका लगा मुझे कि मेहनत भी कम करनी पड़ती है और चीज़ भी जो है अच्छी बनती है। बस पराठे बेलने के बाद और दोनों तरफ से इसको सेक लेंगे। बस इन पराठों में थोड़ा सा ध्यान ये रखना होता है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर से नहीं बेलना होता है, हल्के हाथ से बेलिए तो पराठे वैसे भी फिर कहीं नहीं फटेंगे। और अच्छे तरह से सेकने के बाद मैंने हस्बैंड के लिए बनाए तो दो पराठे थे, लेकिन वो एक ही खा के गए क्योंकि उनको ऑफिस के लिए जो है ना थोड़ा लेट हो गया था। अभी आ, क्या है ना, ठंडी है, कोहरे की वजह से थोड़ा सा लेट ही उठा जाता है, तो फिर वही है जल्दीबाजी में नाश्ता भी फिर ढंग से नहीं करके जाते हैं। आज टिफ़िन में मैं रख रही हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी और एक टिफ़िन में ना मैं मूली का अचार रखूँगी, मूली और हरी मिर्ची का। अच्छा, जब हम हरिद्वार से आए थे तो मम्मी जी ने ये वाला अचार बना के दिया था। वो सारे ही अचार बहुत अच्छे बनाती हैं, तो आ, मतलब वहाँ पर उन्होंने बनाया हुआ था, तो मैंने मम्मी जी को ऐसे ही बोला कि मम्मी जी ये अचार हमारे लिए भी बना देना, तो उन्होंने तुरंत नेक्स्ट डे जो है वो अचार बना दिया था। तो बस वो ख़त्म होने वाला है। साथ में मैंने एक पीस छोटी सी जो तिल और गुड़ की चिक्की बनाई थी घर में, वो रख दी है। यहाँ पर हस्बैंड का टिफ़िन हो गया है रेडी, बस अब वो निकल जाएंगे अपना ऑफिस के लिए।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो जी वंशिका के पापा अभी अभी निकल चुके हैं ऑफिस के लिए और यहाँ पर वेदांश जो है कर रहा है अपना होमवर्क। तो थोड़ा सा काम इसका ट्यूशन का था जो छूटा हुआ था वो कर रहा है और देखिए हो गया है कोल्ड। ये कपड़े ना पहनने का नतीजा है। इस लड़के को कितना बोल दो।
इसके अंदर इनर पहना है।
हाँ, ये मैंने कल ज़बरदस्ती बनाया है बेटा, तू तो नहीं पहन रहा था। और इनर, अगर ये अंदर इनर पहन लेता है ना, उसके बाद ये कहता है मुझे जैकेट भी मत पहनाओ, बस ये दो काफ़ी है। और अब इसको कोल्ड हो गया है। अब ज़्यादा होगा ना तो मैं करूँगी पिटाई इसकी बहुत बुरी तरीके से, ठीक है?
नहीं नहीं ठीक है।
हम्म तो इसका ट्यूशन का काम है, ये अभी करेगा और इसके बाद ये दोनों निकल जाएंगे ट्यूशन के लिए, क्योंकि इन दोनों को आज ट्यूशन जाना है। और एक बार वंशिका को भी देख लेते हैं वो क्या कर रही है। Madam ji good morning.
Good afternoon.
Afternoon तो होने वाला है बेटा, अगर अभी दो तीन घंटे और नहीं उठेगी तो आफ्टरनून हो जाएगा। उठो जल्दी।
तो फिर मैं अभी क्यों उठ रही हूँ?
क्यों?
Good night.
चल उठ जा जल्दी से उठो।
अभी आफ्टरनून नहीं हुआ।
अच्छा उठ जाना बेटा, ट्यूशन जाना है ना जल्दी।
हाँ जाना है।
हाँ तो उठो, शाबाश। वाजे के हाल देखो <laughs> कितनी ओस जमी हुई है इसमें, पूरा नाम लिख सकते हैं यहाँ पर। और आज लग रहा है कि थोड़ी धूप निकलेगी क्योंकि आज बिल्कुल भी कोहरा नहीं है, इस तरफ तो बिल्कुल भी नहीं है। देखिए आज काफ़ी ज़्यादा क्लियर है मौसम और बस धूप निकल ही जाए आज तो। जब धूप निकलेगी ना तभी ये जितने कपड़े हैं ना यहाँ पर डल रहे हैं, कुछ यहाँ पर डल रहे हैं, ये सारे जो है ना मैं बाहर सुखा दूँगी। एक बार यहाँ से भी देख लूँ, हाँ ठीक हो रहा है मौसम, इतना ज़्यादा नहीं है कोहरा। ये देखिए आज तो फिर भी दिख रहा है, जूम करके देखिए, वरना कल तक तो यहाँ के हालात बिल्कुल ख़राब थे। मुझे ये जितने भी प्लांट्स हैं ना इनमें पानी भी डालना है और आज मुझे ये सारी बालकनी वगैरह ये भी क्लीन करनी है। तो आज मेरे पास बहुत सारे काम हैं।
ना बड़े दिनों बाद इतनी तेज़ धूप जो है वो देखने को मिली थी। धूप तेज़ तो थी ही, साथ में काफ़ी जल्दी आ गई थी। मतलब जिस टाइम पे नॉर्मली आती है ना धूप हमारी बालकनी में, उसी टाइम पे काफ़ी तेज़ धूप आ गई थी। तो धूप देख के इतनी खुशी हुई ना तो क्या ही बताऊँ। सारे के सारे कपड़े जो है मैंने यहाँ पर डालने शुरू कर दिए फटाफट से और स्टैंड भी मैं बाहर लेकर आ गई। आपको याद है एक दिन पहले ना मैंने ये स्टैंड जो है इसको अंदर कर दिया था कि सुबह भी कोहरा ही रहता है तो मैं इसको अंदर ही रखती हूँ। लेकिन वही होता है ना, जिस दिन आप ये सोच के काम करते हो नेक्स्ट डे कुछ अलग होता है। तो बस फटाफट से मैंने धूप में सारे कपड़े डाल दिए। मतलब मैं अपने सारे काम छोड़ के ना पहले ये काम करने के लिए आई थी। ऐसे जब तक धूप रहती है तब तक हम लोग बोलते हैं इतनी धूप क्यों है, लेकिन जब धूप नहीं मिली तो फिर धूप की कदर हुई कि नहीं धूप भी होनी चाहिए। तो ऐसे ही होता है ना, कुछ चीज़ों की कदर जो है ना इंसान को तब होती है जब वो चीज़ उसके पास नहीं होती है। तो आज फील हुआ कि नहीं भाई हर चीज़ जो है ना ज़रूरी है, धूप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपना कपड़े वगैरह सुखाने के बाद मैं आई फटाफट से किचन में, क्योंकि मुझे किचन समेटनी थी। एक्चुअली हुआ ये था कि बच्चों ने ना गोभी के पराठे खाने से मना कर दिया था, तो मैंने फटाफट से पनीर ऑर्डर कराया और बच्चों के लिए बनाए पनीर के पराठे। तो किचन मेरा बहुत ही ज़्यादा मेसी हो गया था। उधर मैं सारे बर्तन इकट्ठा करके और किचन विचन क्लीन करके आ गई हूँ। अब मैं लगाऊंगी जल्दी से झाड़ू पूरे घर में। और हुआ ये है कि बच्चे बड़े खुश हो रहे थे कि उनकी जो छुट्टियां हैं, मतलब छुट्टियां तो क्या थी, ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, लेकिन स्कूल से तुरंत मैसेज आया कि अब जो ऑनलाइन क्लास है वो नहीं होंगी, अब स्कूल जाना पड़ेगा और स्कूल की जो टाइमिंग है वो चेंज हो गई है। भाई जो बच्चों का दुख था ना वो देखने लायक था। एक्चुअली ना हमारी कुछ प्लानिंग हो गई थी इस बीच, लेकिन फिर क्योंकि बच्चों का स्कूल है तो स्कूल देखते ही वो जो प्लानिंग है ना वो कैंसिल करनी पड़ी। अब जैसे बच्चे जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है अपसेट हो गए थे। और होता ही है जब आप किसी चीज़ की प्लानिंग करके रखते हो ना और फिर वो चीज़ नहीं कर पाते हो तो दिक्कत तो होती है। लेकिन बच्चों को समझा बुझा के हमने बोल दिया है कि जो चीज़ बोली है वो होगी ज़रूर, लेकिन थोड़ा सा रुक के होगी। तो और मैं आ चुकी हूँ नहा धो के और अब मैं करूँगी अपना थोड़ा सा स्किन केयर। अच्छा, पिछले दो से तीन दिन हो गए थे मैंने अपने फेस पे कुछ भी नहीं लगाया था। इतनी ठंड हो रही थी ना कि मन ही नहीं करता, ऐसा लगता है बस नहा के आओ, कैप पहनो और हीटर के आगे बैठ जाओ या थोड़ा बहुत जो काम निपटाना है वो निपटा लो। मतलब वही होता है ना कि बहुत ज़्यादा सर्दी भी पड़ती है ना तो फिर अपने लिए कुछ करने का मन नहीं होता है। तो आज मैंने कहा नहीं, आज तो थोड़ा सा स्किन केयर कर लेना चाहिए, वरना तो दिक्कत हो जाएगी। बड़ी मुश्किल से जो स्किन है वो थोड़ी सी ठीक हो रही है। तो बस यहाँ पर जो भी अपना मेरे को लगाना था मॉइस्चराइज़र वगैरह वो सब मैं लगा चुकी हूँ और अभी मैं बनाऊँगी बाल। और सबसे लास्ट में मैं जो है सनस्क्रीन ज़रूर लगाती हूँ और मैं आप लोगों को भी बोलती हूँ कि धूप निकले चाहे ना निकले, आप घर के अंदर रहें चाहे घर के बाहर रहें, सनस्क्रीन हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि सनस्क्रीन देखिए हीट से हमें प्रोटेक्ट करता है और हीट तो ज़रूरी नहीं है कि फिर सूरज की ही हो, हमें तो गैस के आगे भी काम करना होता है, तो वहाँ पर से भी जो है हीट लगती है। तो ये देखिए लास्ट में मैंने लगा लिया है सनस्क्रीन। तो जो भी हम लोग स्किन केयर करते हैं ना उसके बीच में दो दो मिनट का जो गैप है ना वो होना चाहिए। और यहाँ पर मैंने बिंदी लगाई है, हल्का सा मैं लगा लूँगी लिप बाम और मेरा मेकअप हो चुका है डन। कपड़े थे ना ये कल के थे जिनको कि लाकर मैंने हीटर के आगे रख दिया था, तो ये सूख चुके हैं, बस इनको मैं फ़ोल्ड कर दूंगी। और हाँ, कमेंट आया था कि आप लोग घर में सिर्फ चार हैं तो भी आपके इतने सारे कपड़े कैसे हो जाते हैं। तो यार मुझे भी नहीं पता, चार ही हैं लेकिन कपड़े बहुत हो जाते हैं। और अभी तो आपको शायद ज़्यादा इसलिए भी लग रहे हैं ना कि एक बार के सूख नहीं रहे हैं, फिर दूसरी बार के धुलते हैं तो वो इकट्ठा हो रहे हैं, वो इकट्ठे होके तो फिर ज़्यादा लगते ही हैं। और अभी फ़िलहाल सर्दियां हैं तो सर्दियों में ना गर्म कपड़े होते ही हैं। अब एक बंदा मतलब तीन तीन चार चार जोड़ी तो ऊपर ही पहन के रखता है, उसके बाद लोअर सॉक्स, तो सारी चीज़ें मिला के कपड़े ज़्यादा हो ही जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने जल्दी से सारे कपड़े भी फोल्ड कर लिए हैं। और इस टाइम पे दोनों बच्चे जो है ना महादेव सीरियल देख रहे थे। तो वंशिका को तो आजकल ऐसी लत लग चुकी है ना, वो ट्यूशन जाने से पहले, ट्यूशन से आने के बाद या जब भी उसे फ्री टाइम मिलता है ना, वो महादेव के सारे एपिसोड देखती है। और अच्छा रहता है बच्चों को जो है भगवान जी की चीज़ें देखनी चाहिए, थोड़ा सा नॉलेज भी मिलता है। तो मैं उनको मना नहीं करती हूँ। तो क्या होता है ना, वेदांश भी देखने लग जाता है वंशिका के चक्कर में कि चलो दीदी देख रही है तो बैठ के जो है मैं भी देख लेता हूँ।
ये देखिए यहाँ पर दोनों का सीरियल चल रहा है और शाम को इनके पापा भी जो है ना इनको ज्वाइन कर लेते हैं आके। अब क्योंकि मैं नहा के आई थी, मेरा मन कर रहा था एक कप चाय पीने का, तो बस फटाफट से मैं यहाँ पर बनाऊंगी अपने लिए गर्मा गर्म चाय और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का एंड करूंगी। तो ये था वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।